दोस्तों स्वागत है आप सभी का B S E and N S E ADDA में। आइए हम लोग पहले एनालिसिस कर लेते हैं आज के अपने इंट्राडे स्टॉक्स का और फिर उसके बाद देखेंगे कि कल के लिए किस स्टॉक को चुना है। आज का हमारा पहला स्टॉक था गुजरात गैस लिमिटेड का। इसे बाय करना था पाँच सौ बाईस के ऊपर, शॉर्ट सेल करना था पाँच सौ तेरह के नीचे। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं दोस्तों, यह स्टॉक ओपन हुआ था पाँच सौ पंद्रह पर और उसके बाद इस स्टॉक ने हाई मारा, थोड़ा सा ऊपर गया और पाँच सौ सोलह पॉइंट आठ का हाई मारा और फिर वहीं से नीचे गिरना शुरू हुआ और इसने लो मारा है आज पाँच सौ दो पॉइंट दो पाँच का। तो दोस्तों इस तरह से इस स्टॉक ने अपने शॉर्ट सेल साइड के पहले टारगेट को जो पाँच सौ दस का था और दूसरा टारगेट पाँच सौ तीन का, दोनों को बहुत ही अच्छे से अचीव किया और एक अच्छी ट्रेड साबित हुई। उम्मीद करता हूं कि इस स्टॉक में जिसने भी ट्रेड डाला होगा उसने प्रॉफिट अवश्य ही बुक किया होगा। और आज का हमारा दूसरा स्टॉक था आई सी आई सी आई बैंक का। इसे बाय करना था नौ सौ सत्रह के ऊपर, शॉर्ट सेल करना था नौ सौ सात के नीचे। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं दोस्तों, यह स्टॉक ओपन हुआ था नौ सौ बारह पॉइंट पाँच पाँच पर और उसके बाद इस स्टॉक ने आज टच किया था एक सौ अट्ठारह पॉइंट एक एक का। तो दोस्तों इस तरह से इस स्टॉक ने अपने बाय साइड के पॉइंट को ट्रिगर किया, लेकिन वो प्रॉपर ब्रेकआउट नहीं था, कैंडल्स टच करके नीचे चली आई। तो वहां पर अगर किसी ने बाय किया होगा तो आज उसका Stop Loss हिट हुआ होगा। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग देख लेते हैं कि कल के लिए किस स्टॉक को चुना है। कल का हमारा इंट्राडे का स्टॉक रहेगा मैक्स फाइनेंशियल सर्विसेज का। आप चाहें तो अपनी इंट्राडे की ट्रेड भी इस स्टॉक में डाल सकते हैं। इसे बाय किया जा सकता है छः सौ बावन पर, पहला टारगेट छः सौ छप्पन, दूसरा टारगेट छः सौ बासठ का। अगर यही नीचे गिरना शुरू होता है तो इसे शॉर्ट सेल किया जा सकता है छः सौ बयालीस पर, पहला टारगेट छः सौ सैंतीस, दूसरा टारगेट छः सौ बत्तीस का, Stop Loss सेवन पॉइंट्स। तो कल की हमारी इंट्राडे की trade Max Financial Services buy six five two, short sell six four two, stop loss seven point. तो दोस्तों बहुत ही अच्छे से ट्रेड डालिए, इंट्राडे trading रूल्स को जरूर फॉलो करिए। मैं आपको फिर से एक बार याद दिला देता हूँ। Rule number one, minimum profit सबसे पहले बुक करिए। Rule number two, stop loss को जरूर लगाइए। Rule number three, proper breakout होने पर एंट्री लीजिए, ओवर trading मत करिए। तो दोस्तों अगर आपने ये कुछ पॉइंट्स याद रखे तो यकीन मानिए एंड ऑफ the month या एंड ऑफ the week आप जब भी अपना पी एल कैलकुलेट करेंगे प्रॉफिट में ही रहेंगे।
मैं नहीं कहता हूं कि आपकी हर ट्रेड प्रॉफिट में ही जाएगी, कभी भी Stop Loss नहीं हिट होगा। दोस्तों Stop Loss भी हिट होंगे और आप कभी ना कभी गलत एंट्री भी लेंगे, कभी फेक ब्रेकआउट्स भी होंगे। तो इन सब के मिलाने के बाद भी अगर आपने अपने Stop Loss को मेंटेन किया और Stop Loss को ट्रेल करते रहे, मैक्सिमम प्रॉफिट बुक करने की कोशिश की Stop Loss को ट्रेल करते हुए, तो एंड ऑफ the month या एंड ऑफ the week आप जब भी अपना पी एल कैलकुलेट करेंगे, देखेंगे तो आप प्रॉफिट में ही निकलेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दें और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर दें। और अगर किसी को अपना डीमैट अकाउंट खुलवाना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया है, आप उस पर क्लिक करके अपना डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं और नेक्स्ट डे से हमारे साथ trading शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों आप सभी से कल फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।